ये है panchamukhi Hanuman मंदिर। ये rameswaram मंदिर से मात्र एक किलोमीटर दूरी पर है। अगर आप चाहें तो पैदल भी जा सकते हैं मंदिर से, नहीं तो आप शेयरिंग ऑटो में अगर जाएंगे तो आपको मात्र बीस रुपये लगेगा। आपको इधर जाके एक बार ज़रूर देखना चाहिए। इधर खास बात यही है, पानी में तैरने वाला pathhar इधर मौजूद है। कहते हैं कि जो लंका के लिए सेतु बना गया था, nal nil के द्वारा छुए गए pathhar इधर मौजूद है। इधर का pathhar को अगर आप हाथ लगा के देखेंगे वो आपको अजीब सा फील होगा। शायद आपने ज़िंदगी में ऐसा pathhar नहीं देखे होंगे, ना तो कभी छुए होंगे। बहुत लोग का यही कहना है जो nal nil थे वो दो जुड़वा भाई थे, लेकिन ये सत्य नहीं है। nal जो थे भगवान biswakarma एवं Nil जो थे agnidev का अंशावतार थे। nal nil के वजह से जो सेतु बनाया था उसको nal setu, कोई की Ramsetu, कोई की lanka setu के नाम पे भी जाना जाता है। biswakarma के पुत्र होने के कारण nal में स्वाभाविक रूप में वास्तुशिल्प की कला थी। अपने पिता biswakarma के भांति वो भी एक उत्कृष्ट शिल्पी थे। यही कारण था समुद्र पर सेतु बनाने का जो सारे दायित्व nal के ऊपर दिया गया था। भगवान brahmaa जब ram की सहायता करने के लिए सारे देवताओं को बुलाए थे, समझा रहे थे उनके दायित्व के दायित्व को समझा रहे थे, उसी के दौरान वो biswakarma को भी बुलाए थे। तब biswakarma जी उनको बोले थे, भगवान जी हम तो मात्र एक शिल्पी है, ram रावण की वो भयानक युद्ध में हम क्या कर सकते हैं, क्या सहायता कर सकते हैं, हम तो योद्धा नहीं है। तो brahmaa जी उनको बोले थे, ram के अवतार में तुम्हारा जो भूमिका है वो बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है, ये समय आने पर तुमको खुद ही मालूम पड़ जाएगा। brahmaa जी के आदेश पर biswakarma के अंश से nal और agnidev की अंश से Nil पैदा हुए थे, जो कि बानर के रूप में पैदा हुए थे। दोनों एक ही दिन में पैदा हुए थे और दोनों बहुत घनिष्ठ मित्र थे। जब nal छोटे थे तो बहुत चंचल थे, बहुत शरारत करते थे। जब ऋषियों ने जंगल में तपस्या करते थे, उनका मूर्ति को चुरा कर वो सरोवर में डाल देते थे, जिसके लिए ऋषियों को बड़ा कष्ट होता था। उनको बार बार मूर्ति बनाकर पूजा करना पड़ता था। लेकिन वो बालक होने के कारण से वो उनको कोई श्राप नहीं दे पाते थे, उनको कोई दंड नहीं दे पाते थे। एक दिन शिवरात्रि का रात था, तब भृगु ऋषि ने शिवलिंग का पूजा कर रहे थे। हमेशा की बात ही नल ने उनको चुरा कर लेके सरोवर में डाल दिए थे। ये देख के समय बीता गया, शुभ मुहूर्त बीता गया, तो उनको बड़ा गुस्सा आया और वो उनको श्राप दिए, आज से जो तुम चीज़ छुओगे, जो वस्तु तुम छुओगे वो पानी में तैरेगा, वो डूबेगा नहीं। उसके बाद वो जैसे फेंकते थे वो वापस लेके उनको पूजा कर लेते थे। नल के लिए जो श्राप था उनके लिए वरदान बन गया था Ramsetu बनाने के लिए। जब भगवान राम ने समुद्र से रास्ता मांगे थे लंका के लिए सेतु बनाने के लिए, तब समुद्र ने मना कर दिए थे। तब वो गुस्सा होके brahmoastra प्रयोग करने के लिए जब वो रेडी हो गए थे, तैयार हो गए थे, तब वो समुद्र ने उनको त्राहिमाम त्राहिमाम करके बोले थे, हमको बचा, गलती हो गई, आपकी सेना में जो है Nal Nil उनको श्राप मिला है, आप उनकी मदद से समुद्र में सेतु बना सकते हैं, क्योंकि वो जो चीज़ पकड़ेंगे, छुएंगे, वो पानी में तैरेगा, डूबेगा नहीं। रखती हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय।